पार्टी, नेता और घोटाला, ये तीनों ही एक दूसरे के इर्द गिर्द घूम रहे हैं। दिल्ली की सियासी उठापटक में खूब भूचाल मचा हुआ है। राजधानी दिल्ली के उप मुख्यमंत्री और अरविंद केजरीवाल के सबसे खास Manish Sisodia पर कानूनी सिकंजा कस चुका है। सीबीआई पूरे अलर्ट मोड पर बीते छह महीने से Manish Sisodia के साथ आबकारी घोटाले पर पूछताछ कर रही है। हालांकि बीते दिन दिल्ली के उप मुख्यमंत्री सिसोदिया साहब गिरफ्तार हो गए। हालांकि Aam Aadmi Party पूरे देश भर में हंगामा मचाने लग गई। वहीं एक बार फिर विपक्ष ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का अपमान करने से नहीं चूकी। Aam Aadmi Party के कार्यकर्ताओं ने प्रधानमंत्री पर अभद्रता की सारी सीमा लांघ दी। अब इस बीच आज हम आपको बताएंगे कि कैसे सिसोदिया साहब की गिरफ्तारी के बाद आप पार्टी कानून की धज्जियां उड़ा रही है। इसके अलावा उस नारे का भी जिक्र करेंगे जहां प्रधानमंत्री मोदी पर अमर्यादित भाषा का इस्तेमाल किया गया, जिसकी वजह से आज राजनीतिक छवि शर्मसार हो गई है। नमस्कार, आप देख रहे हैं आपका अपना भरोसेमंद चैनल HCN News और मैं हूं आपके साथ रंजना उपाध्याय। नई आबकारी नीति को लेकर 22 जुलाई 2022 को दिल्ली के उपराज्यपाल वीके सक्सेना ने Manish Sisodia के खिलाफ CBI जांच की मांग की। कानून ने अपना काम करना शुरू कर दिया। 26 फरवरी को CBI ने 8 घंटे की पूछताछ के बाद दिल्ली के डिप्टी सीएम Manish Sisodia को सोमवार दोपहर तीन बजकर दस बजे राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया। दिल्ली आबकारी नीति केस में जांच एजेंसी ने CBI के स्पेशल जज एम के नागपाल से सिसोदिया की 5 दिन की कस्टडी मांगी, जो मंजूर हो गई है। फिलहाल सिसोदिया 5 दिनों तक CBI की कस्टडी में रहेंगे। हालांकि इसके पीछे जिस तरीके से नियमों की धज्जियां Aam Aadmi Party की तरफ से उड़ाई गई, वो कई सवाल खड़े करती है। पहले सत्येंद्र जैन मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपों में जेल गए, तब भी आप और केजरीवाल ने कानून पर सवाल उठाए और अब जब Manish Sisodia को गिरफ्तार किया गया तब भी CBI की कार्रवाई पर Aam Aadmi Party बवाल मचा रही है। इस बीच हंगामा मचाते हुए Aam Aadmi Party ने एक नारा भी लगाया जो ठीक उसी तरीके का है जब कांग्रेस के सीनियर प्रवक्ता पवन खेड़ा को आसाम पुलिस ने हिरासत में लिया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कब्र खोदने के नारे कांग्रेस की तरफ से लगे। वहीं अब Aam Aadmi Party ने भी प्रधानमंत्री मोदी पर बेहद शर्मनाक नारे लगाए हैं। ये नारे इतने अमर्यादित हैं कि हम उसे दोबारा दोहरा भी नहीं सकते। फिलहाल Aam Aadmi Party सड़कों पर सारी नियमों की धज्जियां उड़ाकर सिसोदिया साहब की गिरफ्तारी के खिलाफ प्रदर्शन कर रही है। इस बीच CBI Aam Aadmi Party दफ्तर भी पहुंची, जबकि CBI मुख्यालय के बाहर भारी सिक्योरिटी तैनात रही। आपको बता दें कि इस बीच CBI ने सिसोदिया पर अपना बयान भी जारी किया है, जहां कहा गया कि साल 2021-22 के लिए बनाई गई आबकारी नीति में गड़बड़ी के मामले में डिप्टी सीएम Manish Sisodia और 14 अन्य लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया था। CBI ने कहा कि मुंबई की एक निजी कंपनी के तत्कालीन सीईओ समेत छह अन्य के खिलाफ 25 दिसंबर 2022 को आरोप पत्र दाखिल किया गया है। आगे की जांच की जा रही है। वहीं सिसोदिया पर सबूत मिटाने के भी आरोप पिछले दिनों लगे। हालांकि आपका कहना है, यानी Aam Aadmi Party का कहना है कि CBI की कार्रवाई केंद्र सरकार के इशारों पर हो रही है। ऐसे में इस पूरे वाक्य को लेकर Aam Aadmi Party लगातार केंद्र सरकार पर हमला बोल रही है। अगर पिछले दिनों हंगामे पर बात की जाए तो यहां Aam Aadmi Party के कार्यकर्ता पुलिस से झड़पते हुए भी दिखे। हंगामा इतना ही नहीं रुका, यहाँ पे बीजेपी का कहना है कि भाजपा भ्रष्टाचार को कतई बर्दाश्त नहीं करती है और इसके खिलाफ उसकी लड़ाई हमेशा जारी रहेगी, जहां कार्यकर्ताओं के हंगामों पर भी बीजेपी ने जमकर हमला बोला। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन आपसे सीधा सवाल कि जिस तरीके से CBI की कार्रवाई चल रही है उस पर केंद्र पर सवाल उठाना कितना जायज है। इसके अलावा जिस तरीके से Aam Aadmi Party का हंगामा बढ़पा हुआ है, ये किस तरीके की राजनीति दर्शाती है? इस वीडियो में इतना ही। आप कमेंट करके अपना जवाब जरूर दें। वहीं अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो HCN News के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। और अगर ये वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो HCN News के फेसबुक पेज को फॉलो जरूर कर लें। धन्यवाद।